भोपाल पुलिस सोती रही और ड्रग्स तस्कर अपने काम को अंजाम देते रहे। इन तस्करों ने भोपाल में नशा बनाने का कारखाना खोल लिया। गुजरात एटीएस और एनसीबी की 15 सदस्यीय टीम ने फैक्ट्री पर दबिश दी और 1814 करोड़ का ड्रग्स पकड़े जाने में सफलता हासिल की। एक ड्रग्स माफिया के साथ एमपी के उप मुख्यमंत्री जगदीश देवड़ा के फोटो भी वायरल हो रहे हैं। नशा तस्कर madhyapradesh से पूरे देश में नशा सप्लाई कर रहे थे। madhyapradesh पुलिस सो रही थी। गुजरात एटीएस और एनसीबी की 15 सदस्यीय टीम ने फैक्ट्री पर दबिश दी और 1814 करोड़ का ड्रग्स पकड़े जाने का सफलता हासिल की। भोपाल के नशा कारखाने से ड्रग्स पकड़ा गया। इस मामले में पुलिस ने अब तक तीन लोगों को गिरफ्तार किया है और फैक्ट्री मालिक के खिलाफ भी केस दर्ज कर लिया है। भोपाल के बगरौदा गांव स्थित प्लॉट नंबर एफ सिक्सटी में ड्रग्स की फैक्ट्री चल रही थी। इसकी भनक भोपाल पुलिस को तब लगी जब गुजरात एटीएस और एनसीबी की 15 सदस्यीय टीम ने फैक्ट्री पर दबिश दी। सिर्फ कवर देने के लिए कटारा हिल्स पुलिस को फैक्ट्री के बाहर तैनात किया गया। इस फैक्ट्री में हर दिन 25 किलो ड्रग्स बनाई जा रही थी। यहाँ मादक दवा एमडी ड्रग्स सबसे ज्यादा बनाई जा रही थी। छापे में 907 किलो एमडी ड्रग्स ठोस और तरल रूप में मिली है। यहाँ नासिक का रहने वाला सन्याल बाने और भोपाल के कोटरा सुल्तानाबाद निवासी अमित प्रकाश चतुर्वेदी एमडी ड्रग्स बना रहे थे। गुजरात एटीएस दोनों को गिरफ्तार कर ले गई। गुजरात में एमडी ड्रग के कारोबार में लिप्त एक तस्कर ने पूछताछ में बताया था कि भोपाल में ड्रग्स बनाई जा रही है। इसके बाद गुजरात एटीएस ने खुफिया जानकारी जुटाई। पुख्ता प्रमाण मिलने के बाद गुजरात एटीएस के डीएसपी एसएल चौधरी के साथ में पांच सदस्यीय टीम और एनसीबी दिल्ली के अधिकारियों ने छापा डाला।
जो एनसीबी है वो अपने बड़े पैमाने पे पूरा काम करती है और जो आपको मालूम है कि आपने उनका प्रेस रिलीज पढ़ा होगा तो उसमें जो उनके दो मुलजिम हैं वो पुराने मुलजिम हैं इसी नारकोटिक्स के, तो वो उनकी निगरानी में, उनकी विजिलेंस में थे, तो वो उनकी कार्रवाई और एक बहुत अच्छी कार्रवाई है और ऐसी कार्रवाई प्रशंसा के लायक है। इसमें अगर मान लीजिए जो स्थानीय स्तर पर जो टीन सेट है, इसकी जो उद्योग का जो है, अगर हमें सूचना नहीं दी गई है, क्या दी गई है, उद्योग विभाग से संपर्क करके कि इस पर क्या कार्रवाई बनती है, उसको उस कार्रवाई को हम अमल में लाएंगे। ये आगे विवेचना का विषय है और एनसीबी और एटीएस, गुजरात एटीएस करेगी।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।